अब मैं इस दिन के आखरी पर्फॉमेंस पे जाओंगा अभिसेख जी और गरिमा जी आज एक जुगलबंधी के रूप में प्रस्तुत करेंगे आपके सामने करिपिया उनको अमंतरित करूंगा मैं अब थी एक कावद है कि यह मैं जो भी कहने जा रहा हूं उसके पहले कीomina अपने दोधा फड़ा ओ कआई है कि हरी अनन्त हरी कतका कहें सुनाओं वो भी दिशब संता कि हरी अनन्त है और हर की जो घत्फा है वो भी अनन्त है और बहुत से संत शाधू इसको अपने अपने तरीके से कह रही है और एक और डिस्क्लेमर कि मैं कविता का आरादक हूँ कि मैं कविता का आरादक हूँ खिलवार नहीं कर सकता हूँ सर चड़ जाए कोई इतना लार नहीं कर सकता हूँ सच कहना कभी और कलम की नैतिक जन्मे ये दारी है दिल को दार और राई को पहार नहीं गैसे तो भूल बस अगर कुछ हो जाए तो आपनों मैं ध्यास के बिज़ा ये कहानी है अभिमन्यू की महाभारत में जो सबसे अच्छा पात्र मुझे लगा हूँ अभिमन्यू लगा अभिमन्यू एक गुमनाम योद्धा की तरह चे कारणब, भीस्म, अश्वत्हामा बहुत सारे किता रहे लेकिन अभिमन्यू का जो कितार था जो शोले वर्ष की उम्र में उन्होंने अंडों के लिए जो युद लड़ा, जब भगवान कृष्ण अपनी लीला सरूप अरजुन को कहीं और ले गए, यह उनकी लीला थी तो उस चमय अभिमन्यू ने जो चक्रव्यू में जब फसने के बाद जो लीला दिखाई, जो उन्होंने अपनी मा सुबद्रा के गर्व में थी सुबद्रा के गर्व में शीखी थी, तो उसकी पृष्टती है छोटी सी, आपनों को अच्छा रगेगा कि था वीर एक वो गुमनाम, अहमन्यू था पर जिसका नाम ये आज के युवाओं को बता भी दो, शत्रूशे गिराता जो हिमत से फिर लडाता वो, उसकी वीर गाथा को सुना भी दो, था वीर एक वो गुमनाम आज अपनों पर आती है, फिर खुद को वोकसाती है, योठा की फिर उठती क्रिपान है नियती की मंजूरी थी, पर फेतियां फिर जरूरी थी, कालता तो यहीं बस प्रमान है जैसे मों के काता हिंते जहार समय का था फिर ऐसा बार लीला फिर प्रभू की कुछ ऐसी थी कितनिक मीना वो चिंज था तर्मन मीना फिर विश्लिता रण की इच्छा भी मानों फिर ऐसी थी कि कहने को वो बालखा बयुत के वो लायखा बढ़े कदम उसके फिर कुछ ऐसे थे धर्म राज थी विवर्च नौती थी फिर ऐसे बस चक्रव्यों के नियम कुछ ऐसे थे रणी तिक और होंगी थी ललकार उर्गी हैसी थी कि मान्डू राज को तो फिर चुपना होगा अरि संगसना कुछ वो ऐसी थी समस्या जटल जैस थी कि मान्डवों को रण कर छोड़ना होगा खलबली थी खेमे में कठिंड नैको लेने में के कैस्ते चक्र क्यूं को तोड़ा जाएगा असान था ये अब नहीं के पार्थ जैसा योधन कैसे इसको फेदा फिर जाएगा समय बड़ा बलवान है योधा का समान है वीरों को ये मौका फिर जो देता है सो भागे है ये अपने राके रणक्षेत्र होगा मेरा युद्ध भूबी जैसे मेरा न्योटा है सुना पुसके विचारा को और युद्ध की हुंकारा को धर में राज भी कुछ कहना सके अरे बोले तुम्हें बालबो और हटवस भूले माना को युमत को अपनी और जुटा ना दो सके सुनकर युद्धिष्ट की बात मर्याना के पूरे साथ और जस्री शक्तों में फिर वो बोला था कांपुठी सागर के लहरे मानो कर्टी फीठी तोरी सिंह सिंह का जैसे गर्जर मानो दोला था माना की आया थोड़ी कम ये होश लो में फिर विदम मैं आजीरे वादे आते काने चाहिए कि धर्म मेरे साथ है कि धर्म मेरे साथ है तो दर्म की क्या बात है बालक भी तो योधा हो सकता है समान की ये बात है बस आज की ही रात है कल सुबह तो कुछ भी हो सकता है कि ठानी अभी मन्यू ने फिर मचाने शत्रू में कहे कि चक्रव्यू में रण कने में जाऊंगा औसी ही नौ मा है वित्या जो फिर मां के गर्वे में ताओं उसको आजे मामा फिर कब जाऊंगा रनीती फिर बनी बहा सभोंगे साथ चप्याहा अब मन्यू का प्रभेश फिर हो जाएगा बागी पान्दम होंगे बीचे शत्रू का मर्दम करेंगे ऐसे चक्रव यूप को तोड़ा जाएगा कि युग्दी में कमीन थी मकसद की आग कमीन थी अब मन्यू को अकेले था घुशना पड़ा अरे वर्दाने था जदू को जो शिशे फिर में लाता वो उसके चर्दे पान्दम को रूना पड़ा अभि मन्यू अब अकेला था शत्रू के सामने मेला था वीर तो तहिक भी ना घबराया था मानो मौत से बिला सिंहा सनो सा तब वो खेला दुश्मनों को दीख वो मुस्कुराया था कि हुई गर्जनात थी कि हुई गर्जनात थी शुवात वो तानव कि थी अमन्यू का वो मानो रुद्रवतार था अरे कौरव शेना का खंडरता साहस्ता वो आलेंगरता उसके रण का भीचन कुछ भुचकार था रख्त की नदियां बनी दुश्मन की फिर खेल नहीं पोरश बुच प्रकाश ऐसा पैला था द्राही मामशोर मचा किसी को ना था कुछ चचा रण भूमी में जैसे वो अकेला था की हर द्वार उसने तोड़ा था की हर द्वार उसने तोड़ा ला दुश्मन को पीच छोड़ा था युद्ध में कौशल अपना दिखाया था अरे चिंता हो रही दिधर गिर रहे कौरवों की सिव राट सिप का पचय चराया था अब मान तोड़ा पोरवों का नाम बोला बान दोड़ा गर्दा में जो उसने जो ते दिखाया था आगे का बाता नहीं कि पुद से कोई ख़ता नहीं कि मत परोगा उसने अंगन बाया था अब आपको बता ओ तो अब मामी द्वार को आपको पहुंचा आखरी फिर द्वार था थेदने का इंदे जार मारतियों ने घेरा बना के रखा था अरे हारे जो सोची न थी प्र निश्चे में कमी न थी नियत ने फसा के अब उस रखा था कि लेने पुतरवत का बदा दूरियोधन का खुन खुला अन्होनी को शाइद यही वक्त था भाप कर हलात को दुश्मत के राद को मेत्र से निडर होकर वो सक्त था और देखे राखो रूप उसका वक्त न होता किसी का दुर्योधन का साहस भी फिर दोना था अरे जगाओ पौरुस पावकोई सात मारो बालको तादेशे की दुनी में जाके बोना था धर्म की इच्छा नहीं थी युद्धनी थी ये नहीं थी चल से युद्धनी अंखरंड़ थोना था ग्रिश्न की लीना यहीं थी विजे स्विकार नहीं थी अभि मन्यों को आपर तो मरना ही था अब आपको बता होगा इकस के बाद जवान्यों आपनी दार पर भूशते हैं तो साथ लोग नगे रहते उस दार पर उनको रोपने के लिए तो उसके लिए है की कि साथ साथों तूटे थे थे पसीने सब के जूटे दे साहस जो उसका तोड़ना वो पाए थे अरे छल्का वो साहारा था साथी पिर उसका मारा था रनकोसर को समझना वो पिर पाए थे वो अकेला था खड़ा वो अकेला था खड़ा मारतियों से वो फिर अड़ा मौत से न बिल्कुल उसको डर था निशस्त्र भले ही हुआ मस्तिश्क उसका नाचुका सभर्ष करता फिल थी वो ने डर था कि ललाट पर कोई बन नहीं कि ललाट पर कोई बन नहीं वाने वाला कल नहीं थी पिको उसने अपने फिर यू उताना था अरी सह रहाता आरे पारे वो रहाता उस में बारे खुद के रणकोसर का वो दिवाना था के रत का पही अखीचा था, द अपने भीचा था, रत से उतर कर भे वो वक्र था हिमाले से खड़ा हुआ, डिता वह अड़ा हुआ, मानो उसके सामे काल चक्र था अभी जब यह होता है तो मन्यू का जुरत और चपफ जाता है तो उसके बाद वो रत के पहिये को पहतियार बनाते हैं उसके उपर है कि अब पहिया ही हतियार था कि अब पहिया ही हतियार था उस पर भी शब का वार था भूप ये न जाके अब जचता था शक्तू का सामे जज्टा था, आहे न फिर वो भरता था, अब मन्यू अब पड़ा पुरा रहता था गुर्द्रोन फिर्थ सामले क्या है रण के मायले, अभी मन्यू ने फिर उनको भी ललका रहा था धर्म युद्य कैसा है, अनीतियों के चल्चा है, मरतियों को उसमें फिर भिका रहा था अरे प्रश्णों का उत्तर नहीं, की प्रश्णों का उत्तर नहीं, अब धर्मे की भी बात नहीं, ध्रोन ने भी आँपो जुगाया था अर नर्मस तक्स्ते अधर्म के आंगे जमीर अब किसी का न जागे करन की आखों से असके आया था पीछे से हुआ बार था वे सिर पर जो आगा देखा दुरमा संगा गदे से वो प्रहार था अरे निस्कान चागे तब हुआ, रण छेत्र भी दुखी हुआ, रण की गोद में लेटा रण यार था हिम्मत से बरा, वो प्याना साहस का था, वो सितारा, परदान उसका ये बेविशाल था अरे कभी नहीं मराता, जो रण में अमर हुआता हूँ, शुबत्रा का जवाज ऐसा लाल था अरे अमर उसकी कहानी थी, सोला साल जबानी थी, तो ऐसे बादक साहर होते है अरे बच्चा का अवतार था, वो पार्धिका कुमार का, अमन्यू जैसे यू था साहर होते है अभी इस कहानी से मैसेज मिस्ता है, वो मैसेज में आपको देना चाहता हूँ कि अब मन्यू चाहते तो नहीं जाते वहाँ पे, कोई उनको दिवर्जस्ती नहीं कर रहा था लेकिन उनने कहा कि इस मुश्किल से मैं जाके लड़ूँगा, तो उसके लिए है कि हिम्मत कभी ना हारो, तुम पश्ठ जियां हो कितनी विशंग, खुद पर ग्रवूट विश्वा से तुमको रखना है अरे हिम्मत से भले ही हारो, पर हिम्मत तुम कभी ना हारो, सामना कटनाईयों से तुमको करना है जो होगा देखा जाएगा, तुमको अजमाया जाएगा, अर जो होगा देखा जाएगा, तुमको अजमाया जाएगा हार भी क्या बड़ी कोई बात है जजबे से तुमको जूजना होगा पर जजबे से तुमको जूजना पर मुल्म तुमको ओड़ना जीते की यही तो बस वात है सब लोग आएंगे थावीर एक वो गुणा थावीर एक वो गुणा शुक्रिया, thank you, thank you. यह हमारी पहली पोशेश थी, एक जुगरमंदी की, और मैं यह माता हूँ कि हमेशा कुछ नयाग खरना चाहिए, तो हम लोगोंने ट्राइए किया, आपको अच्छा लगा होगा, और नहीं भी लगा होगा, तो भी ठीक है, लेकिन को कि हम लोग ऐसे ही सीखते हैं, मैं हमेशा यह कहना चाहता हूँ कि हम जब भी कोई चीज़ नहीं करते हैं, पहली बार करते हैं, तो हंडेट परसेंट नहीं आ सकता है, तो यही एक प्रोशेश है, सीखते हैं हमें, तो शुक्रिया, thank you all. अच्छा, नॉर्मली प्रोशेश हमने अलग रखा, मेरा ऐसा माना तक कि जो माल्यारपण है, माल्यारपण जनरली, हमोमन आप आपको बता होगा है, हमने का हम माल्यारपण सबसे बाद में रखेंगे, क्योंकि बीच में जाके माल्यारपण करना हो थोड़ा जो कभी यह सायर है, उसको बीच में डिफ्टर है, उसको बीच में डिफ्टर पुना मगरावाल, thank you. पुनाल भे, आप आईना हैंगे, वच्चे दे, कैमेरा दे, पिक्चर ले ले सो, Mr. Kunal Padu, please come. करता हैं गोवी जयादू दिप पंडे सुभं कटे लिए एक चाय वार होगी है भी जम लोगी सुनल जेठोव सुभंपटे सुनल जेठोव स्रियांस मिस्रूप अबिस इनका नाम बहुत जूने किया पौनी प्रजयबती और अनिकेद परमार प्रजयबती प्रजयबती जूनल जाएंस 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 एक भ्रजयबती जूनल जाएंस आएंस और विद्धा रहे जाते हैं और बहुत ही अच्छा इतनी के लिए बहुत है तो संधर भाई आने के लिए बहुत है मैं आपी चाहता हु़े आपको बायाबत मों हुआ है हमारी पूरी तियंकी तरह से आपको माफी कि माफी होकी आपसे माफी है पर परहें ही कामयाथ है आपी के लिए सचने अज़ेगे पूरी टीमेग साथ श्किपार श्काष्षिंट अपने आपोलना है, यह घड़ की न है, सब्सक्ताई मज्चर वो है